Hello student, this is Abhishek here और स्वागत है आपका हमारे चैनल Study Class पे। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया है कि proficiency in english विषय का 2023 का जो प्रश्न पत्र आया था, जी हाँ 2023 का जो प्रश्न पत्र यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो आया था उसकी बात हम करेंगे। तो proficiency in english विषय बहुत कठिन माना जाता है और इस विषय के क्वेश्चंस का आइडिया होना बहुत जरूरी है। तो चलिए देखते हैं पिछले साल किस प्रकार का प्रश्न पत्र आया था और बात करते हैं। तो जैसा कि आप सबको पता है कि भाई ये जो विषय है proficiency in english, ये हमारा प्रथम वर्ष का विषय है। ये डुअल लैंग्वेज में नहीं आता, ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि ये इंग्लिश मीडियम वाले ही देते हैं, हिंदी मीडियम वाले नहीं, ठीक है। तो हिंदी मतलब ये हिंदी मीडियम वाले भी देते हैं और इंग्लिश मीडियम वाले, तो हिंदी को आप इंग्लिश में तो नहीं कर सकते ना कन्वर्ट, इसका जो उत्तर आप हिंदी में तो नहीं कन्वर्ट कर सकते, इंग्लिश का है तो इंग्लिश में लिखना पड़ेगा। तो ये डुअल लैंग्वेज में नहीं आता, ठीक। ये तीन घंटे का पेपर होता है और पच्चीस अंक इस पे आवंटित होते हैं, जिसमें से पांच एमसीक्यू होते हैं, ध्यान रखिएगा, पांच नंबर का, यानी पांच नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही आते हैं और बचे हुए बीस नंबर के थ्योरी क्वेश्चन आते हैं। यहाँ भी आपको ध्यान में रखना है कि भाई जितने भी मार्क्स हैं उन क्वेश्चन के आगे लिखे हुए हैं। पहली बात तो ये कि क्वेश्चन नंबर वन जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है और वो हमेशा फर्स्ट पेज पर ही प्रथम पोस्ट पर होना चाहिए, हिंदी में भी हमने पढ़ा हुआ है। फिर क्वेश्चन नंबर टू से सेवन तक जो है, यहां से देखिए टू से सेवन तक very short answer type question है और उनका उत्तर जो है तीस शब्द में, शब्द सीमा दी है, तीस वर्ड्स में लिखना होता है। फिर क्वेश्चन नंबर आठ और नौ जो है भाई वो एक सौ बीस शब्द में उनके उत्तर लिखने पड़ते हैं, याद रखिएगा एक सौ बीस में सीधा, यानी तीस वर्ड से सीधा एक सौ बीस वर्ड्स में, जो कि आमतौर पर पांच मार्क्स के लिए चार मार्क्स के लिखा जाता है। क्लियर रहेगा, तो ध्यान में रखिएगा। तो ये हो गए सारे रूल्स रेगुलेशन। आगे बढ़े, प्रश्न पत्र कैसा आया था, ऑब्जेक्टिव देखिए यहां पर, which type of grammar is known as formal grammar, ये ऑब्जेक्टिव, ठीक है। पहले बता दूं d.el.ed का ग्रामर पढ़ने के लिए पूरा प्लेलिस्ट बना है, एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कौन से आएंगे पूरे इंपॉर्टेंट उसका प्लेलिस्ट बना है। d.el.ed का पेपर में proficiency in english विषय के उत्तर को लिखते कैसे हैं, इस विषय को स्पेशली कैसे उत्तर पुस्तिका में लिखना होता है, इनके प्रश्नों का उत्तर, इसका वीडियो बना हुआ है। ब्लूप्रिंट का यानी इसमें इकाई वार जो अंक विभाजन है, इस पूरे विषय में किस इकाई से कितने अंकों के कौन कौन से प्रश्न आते हैं, एमसीक्यू आता है कि थ्योरी आता है, ये भी मैंने वीडियो बनाकर अपलोड कर दिया है। तो जाकर अब भी चैनल पर प्लेलिस्ट चेक कर करो, वीडियो सेक्शन में चेक करो, सब मिलेगा, ठीक। फिर क्वेश्चन आएगा आपको भाई, synonyms are the word of pardon. Synonym मतलब होता है समानार्थी शब्द, तो समानार्थी शब्द का पार्डन, पार्डन यानी माफी, तो माफी का समानार्थी शब्द क्या है, फॉरगिव, माफ करना है ना। A word that is use before a noun और प्रोनाउन, ऐसा वर्ड जो नाउन प्रोनाउन के लगता है उसे हम क्या कहते हैं भाई, नाउन प्रोनाउन के आगे लगने वाले शब्द को हम क्या कहते हैं, एडवर्ब कहते हैं, यहां पर दिया हुआ है, ठीक है, ध्यान रखना। How many vocal sounds are there in English, English में कितने वोकल साउंड्स है भाई, छब्बीस, छब्बीस लेटर्स होते हैं। Which of the following is receptive skills, receptive skill कौन से भाई, तो रिसेप्टिव स्किल्स कौन से कहलाते हैं, reading and writing, listening and writing, reading listening and speaking, speaking and writing, listening and reading. आगे बढ़े, अब क्वेश्चंस कैसे आते हैं, सवाल, what do you mean by scanning, scanning क्या होता है, इस टाइप के क्वेश्चन आपको पूछ सकता है, व्हाट इज स्कैनिंग, स्कैनिंग किसे कहते हैं। इस तरह के सभी प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए आप हमारा ऐप डाउनलोड करके उसमें कोर्स परचेस कर सकते हैं, नोट्स में सब कुछ दिया हुआ है। स्पेशल अगर आपको इंग्लिश विषय से डर लगता है तो इंग्लिश विषय का स्पेशल कोर्स बहुत ही कम कीमत में मात्र एक कोर्स के लिए, एक सब्जेक्ट के लिए जो कोर्स है लॉन्च कर दिया है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे ऐप की लिंक है, ऐप डाउनलोड करो, वहां पे कोर्स परचेस करो और पूरी पढ़ाई करो और पूरा डर भूल ही जाओ proficiency in english का, पास होना गारंटेड है, वो भी अच्छे नंबर से। Why brainstorming is essential to achieve proficiency in writing skill, यानी दिमागी कसरत क्यों जरूरी है आपको प्रोफिशिएंसी राइटिंग स्किल में, लेखन कौशल में आपको प्रवीणता के लिए अच्छे से लिखना है, उसके लिए ब्रेनस्टॉर्मिंग क्यों जरूरी है। आगे सवाल देखेंगे तो what are the main causes of handwriting defect, write any four causes, यानी खराब जो राइटिंग होती है, है ना, राइटिंग में जो खराबी होती है उसके क्या कारण है, तो उसके चार कारण लिखिए बैड हैंड राइटिंग के। फिर सवाल है change the following sentence into positive, comparative and superlative degree. यहां पर ये जो सेंटेंस दिया है इसको बदलना है पॉजिटिव डिग्री, सुपरलेटिव डिग्री और कंपैरेटिव डिग्री। अब यहां पर दिया है Mohan is an intelligent boy in this class, ये हो गया। देखो डिग्री तीन तरह की होती है, एक होती है पॉजिटिव, है ना, फिर होती है कंपेरेटिव और एक होती है सुपरलेटिव। जैसे गुड पॉजिटिव डिग्री है, गुड बेटर उससे कंपेरेटिव डिग्री कंपेयर करने के काम आती है, सुपरलेटिव सबसे बेस्ट बताने के लिए काम आती है, सुपर बताने के लिए, अगर कोई चीज सबसे सुपर है, जैसे ही इज बेटर बॉय मतलब वो दूसरे से तो अच्छा है, ही इज बेस्ट बॉय वो सबसे अच्छा है, तो वो गुड बॉय, गुड मतलब अच्छा लड़का, बेटर बॉय पहले वाले से अच्छा लड़का, दूसरों से अच्छा, और बेस्ट सबसे अच्छा, ठीक है, अच्छा दूसरों से अच्छा, सबसे अच्छा, गुड बेटर बेस्ट, तो इस तरह से डिग्री होती है। Mohan is an intelligent boy in the class, तो इसका कंपेरेटिव कैसे बनेगा, Mohan is intelligent student than others, है ना, मोहन इज मोर इंटेलिजेंट। जब ये इंटेलिजेंट शब्द आते हैं, जैसे ब्यूटीफुल शब्द, इंटेलिजेंट शब्द, इनको अगर सुपरलेटिव कंपेरेटिव बनाना है तो मोर और मोस्ट लगाते हैं। Mohan is more intelligent boy in the class, है ना, और अपने क्लास में ज्यादा इंटेलिजेंट है बाकियों से। Mohan is most intelligent boy in this class, Mohan सबसे इंटेलिजेंट है इस कक्षा में, तो मोर मोस्ट ऐसा लगाना इंटेलिजेंट के साथ और आपको तीन सेंटेंस बना देने, क्लियर। अब ऐसे ग्रामर को पढ़ना है, कैसे बनता है ये, तो d.el.ed ग्रामर के प्लेलिस्ट चेक करो जाके, हमारे d.el.ed ग्रामर मैंने पूरा पढ़ाया है, मदद मिल जाएगी। फिर why English is considered as an international language nowadays, आजकल अंग्रेजी भाषा को अंतरराष्ट्रीय भाषा क्यों कहा जाता है, ये बताइए। फिर what are the reasons of retardation in making a correct habit of speaking English, यानी सही सही आदत हो जाए आपको इंग्लिश बोलने की, ये जो आजकल है ये इंग्लिश स्पीकिंग, सही स्पीकिंग यानी कि शुद्ध अंग्रेजी बोलने का जो चलन है, उस चलन में बहुत दिन ब दिन कमी आते जा रही है, गिरावट आते जा रही है, ऐसा क्यों, उसके पीछे कारण क्या है। फिर अब आपको नोटिस, एप्लीकेशन ये सब लिखने भी आ जाता है। जैसे यहां पर दिया है you are a head boy of your college, inform the students about special classes of computers in summer holidays, the master of this class will be renowned computer expert Mahesh Das, write a notice. आपको यह नोटिस लिखना है, आपके बच्चे क्लास के जो बच्चे हैं उनके लिए क्लास लग रही है, कंप्यूटर क्लास लग रही है, तो जो भाग लेना चाहते हैं वो भाग लें, उसके लिए आप नोटिस लिखिए। आप क्लास के मॉनिटर हो भाई, ठीक है, आप हेड बॉय है कॉलेज के अपने, तो लिख दीजिए किस किस को क्लास अटेंड करनी है। नोटिस बोर्ड पर नोटिस चिपका होता है ना, नोटिस कैसे लिखते हैं इसका वीडियो भी मैं बना चुका हूँ, प्लेलिस्ट सर्च करेंगे मिल जाएगी, ठीक है। चलिए, write an application to your principal for leave for six days to attend the marriage of your sister.
छह दिनों का भाई आवेदन पत्र लिखिए छुट्टी के लिए, सिक्स डेज का छुट्टी के लिए आपको पत्र लिखना है। आवेदन पत्र आप सब जानते हो, an application for six days leave to the principal, है ना, स्कूल का नाम लिखिए, respected sir, I am this this from student of your college school, I want to attend my sister's marriage, so kindly grant me six days leave, मुझे छह दिन की छुट्टी दीजिए, ऐसा लिख के योर ओबीडिएंटली थैंक यू। ये पता ही है आपको एप्लीकेशन कैसे लिखते हैं, ये वीडियो भी आपको मिल जाएगी, प्लेलिस्ट चेक करेंगे तो। फिर explain in brief extensive reading and write its any two aims. Extensive reading बतलाइए एकदम विस्तार में, और उसके भाई दो उसके एम बताइए, दो मकसद बतलाइए। और मैं यहाँ पूछा है what are the aims of teaching reading, जो लास्ट के दो क्वेश्चंस आते हैं, आठवां नंबर और नौवां क्वेश्चन, इसमें अथवा में भी आते हैं, या तो ऊपर वाला करो या नीचे वाला, या तो ऊपर वाला करो या नीचे वाला, ठीक, ऐसे अथवा में भी आते हैं। बाकी में चॉइस नहीं मिलता, बाकी तो सॉल्व करने होते हैं। तो ये हो गया 2023 का क्वेश्चन पेपर, जी हाँ 2023 का प्रश्न पत्र। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आए थे। आई होप कि आपको एक आइडिया लग गया होगा कि भाई किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, किस प्रकार से प्रश्न पत्र आता है, किस प्रकार से आपको तैयारी करनी है। ऐसे सवालों के जवाब ये सब कुछ आपको हमारे नोट्स में मिल जाएगा, तो कोर्स जरूर परचेस करें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन की लिंक दी है, वहां से कोर्स परचेस कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए देखते रहिए हमारा चैनल Study Class, और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को भाई सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर रख दें, ताकि कोई भी एग्जाम से रिलेटेड न्यूज रहे आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।